मेरा हमेशा से सपना था कि जगनात पूरी के दर्शन हो और कभी ऐसा मौका ही नहीं मिला कभी ओड़ेसा आने का मौका ही नहीं मिला और अभी क्या है हम अपनी फिल्म वनवास के प्रमोशन्स बस शुरूई कर रहे थे कि अचानक सामन्त जी से इंविटेशन आया कि उनकी जो बहुत बढ़िया उनिवर्सिटी से उनको विजिट करूँ तो मैंने जटपट हा कह दी क्योंकि जगनात जी के भी दर्शन हो जाएंगे तो बस अदबुद दर्शन हुए यहां के जो लोग हैं इतने सिंपल इतने अच्छे और इतने नेक दिल हैं कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशन है यहां पे तो मैं जरूर वापस भी आना जाओंगा जी बनवास की शुरुवात फिल्म की शुरुवात हमने काशी विश्वनात से की और देखिए प्रमोशन की शुरुवात जगनात जी से कर रहे हैं तो जरूर भगवान का कुछ अद्बुद हाथ तो है पिक्चर के पीछे वनवास एक पिक्चर है फैमिली फिल्म है जो हमारे कल्चर को अफोल्ड करती है कल्चर को आगे बढ़ाती है और जो वृद्ध लोग हैं हर घर में वनवास है जहां पे लोग तरह तरह कारणों के वज़े से अपने एलडर्स को अपने बड़े बुड़ों को वनवास दे देते हैं और उनकी केर नहीं कर देते हैं उनको छोड़ देते हैं या जो भी उन पे मुश्किले से वो जूचते हैं बुड़े लो तो उनके एक सोशल एश्यू के ऊपर यह पिक्चर है और पूरे देश क्या पूरे विश्व की ये समस्या है जिसको हमने हाइलाइट की है और उसके कुछ समाधान बहुत एंटर्टेनिंग और इमोशनल तरीके से दिये हैं बीस डिसम्बर को ये पिक्चर आएगी और इस फिल्म का अगर मैं बेसिक एक मैसिज कहूँ तो माता-पिता का कर्म है बच्चो को पालना मगर बच्चों का धर्म है माता पिता को समालना ये मेसिज पर पूरी पिक्चर आधारित है और आम शोर ये पूरे इंडिया के साथ रेजोनेट करेगी गदर टू की भी सफल था काभी श्रे मैं सारा भगवान को ही देना चाहूंगा और बस ये फिल्म से भी यही उमीद है कि जो पबलिक को गदर टू पसंद आई थी जो फैमिली ओडियन्स तूट के गई थी इतने टाइम बाद उनके लिए कोई फिल्म आई थी तो वैसा ही सेलेबरेशन वैसा ही माहौल वनमास में भी देखने मिले क्योंकि ये पारिवार एक फिल्म है और परिवार के साथ ही इसे सेलेबरेट किया जाना अरे सनी सर कैसे नहीं होंगे उसमें सनी सर अबिसली बिना उनके कैसे गदर बन सकती और गदर थ्री जो है वो आएगी उस पे काम चल रहा है और जब आएगी आप सबको पता लगेगा